स्वागत है स्टूडेंट। यहाँ पे क्वेश्चन दिया हुआ है, the distance travelled by a particle starting from rest and moving with an acceleration of four by three metre per second square in the third second is. Okay, तो इस क्वेश्चन में ये कह रहा है कि distance travelled by particle निकालना है। कोई भी एक पार्टिकल है, उसका कुछ दूरी ये तय किया होगा, ठीक है ना। तो मान लो जो दूरी ये तय किया है वो एस है, तो एस तुमको यहाँ पे निकालना है। ये पार्टिकल रेस्ट से चालू हुआ था, इसका ये मतलब हुआ कि जो भी इसका इनिशियल वेलोसिटी रहा होगा, जिसको हम लोग यू से डिनोट करते हैं, वो ज़ीरो रहा होगा, ठीक है। मूविंग विथ एन एक्सेलरेशन, तो जो इसका एक्सेलरेशन है वो दिया हुआ है four by three metre per second square. पूछ रहा तीसरे सेकेंड में, जैसे पहला सेकेंड में कुछ दूरी तय किया, दूसरा सेकेंड में कुछ दूरी तय किया, फिर तीसरे सेकेंड में ये कुछ दूरी तय करेगा। सपोज उसको हमने आ, माना था कि एस है, ये जो दूरी आप देख रहे हैं ये इसका तीसरे सेकेंड का दूरी है, जिसको हमने एस माना है थर्ड सेकेंड में। तो इसको बनाने के लिए आपको डायरेक्ट एक फॉर्मूला यहाँ पे यूज़ करना है, जो कि S equal to S nth बोलते हैं, जिसको nth second बोलते हैं, u plus a by two into two n minus one. अभी देखिए यहाँ पे आपको किसी भी सेकेंड में, जैसे सातवें सेकेंड हो गया, दसवें सेकेंड हो गया, किसी भी सेकेंड में अगर आपको बोला जाएगा कि दूरी कितना तय किया है, तो इस फॉर्मूला का आप यूज़ वहाँ पे कर सकते हैं, जिसमें n का मतलब होता है कि कौन से सेकेंड में पूछ रहा है। तो यहाँ तीसरे सेकेंड में पूछ रहा है, मतलब n का वैल्यू थ्री लेना पड़ेगा। U का वैल्यू जीरो था क्योंकि रेस्ट से चालू हुआ है, और एक्सेलरेशन कितना है फोर बाई थ्री, अपॉन में कितना है टू है, इंटू टू, और n का वैल्यू थ्री लेना है, थर्ड सेकेंड की बात की गई है यहाँ पे। अब देखिए कुछ आपको लिखना है तो इस तरह से लिख सकते हैं, four upon three into two और थ्री टू जा सिक्स माइनस वन फाइव, क्लियर है। अब देखिए ये टू से फोर कैंसिल हो जाएगा, तो ये आ जाएगा टेन बाई थ्री मीटर, जो आप देख पा रहे हो ऑप्शन नंबर वन इसमें सही होगा। Thank you so much for watching.